फिल्म की शुरुआत में हमें कुछ कॉलेज के स्टूडेंट्स नजर आते हैं जो कि ट्रिप पे न्यूयॉर्क से पेरिस जा रहे थे। वह सब लोग अपनी ट्रिप के लिए काफी एक्साइटेड थे, लेकिन एक लड़का जिसका नाम एलेक्स होता है उसे कुछ अजीब सा लग रहा था। वह जब अपने आसपास देखते है तो उसे फील होता है कि उसके आसपास की चीजें उसे कुछ ना कुछ कहना चाहती है, जैसे कि काउंटर पर बैठी वह लेडी, उसके आसपास के लोग। और प्लेन में एक सॉन्ग भी चल रहा था और जिस सिंगर का वह सॉन्ग था वह भी प्लेन क्रैश होने की वजह से मारा गया। यहाँ एलेक्स को इस तरह के काफी क्लूज मिल रहे थे, लेकिन फिर भी वह प्लेन में बैठ जाता है। एलेक्स यहाँ प्लेन में बैठा ही था, तभी दो लड़कियाँ सीट एक्सचेंज करने के लिए आती है, तो एलेक्स वहाँ से उठकर अपने फ्रेंड टॉड के पास चला जाता है। वो वहाँ बैठा ही था, तभी वह देखता है कि उसके सामने वाली सीट की लेगिंग्स टूटी हुई है। यहाँ एलेक्स को लग रहा था कि कोई ना कोई तो गड़बड़ है। वह प्लेन से उतरना चाह रहा था, लेकिन तब तक प्लेन टेक ऑफ कर चुका था, तो इसका कोई फायदा नहीं। और यहाँ सब लोग काफी एक्साइटेड और खुश थे सिवाय एलेक्स के। यहाँ प्लेन टेक ऑफ करते ही उसमें कुछ टेक्निकल एरर आ जाती है और प्लेन कंट्रोल से बाहर हो जाता है। यहाँ सारे पैसेंजर्स काफी डर जाते हैं क्योंकि प्लेन का एक साइड भी टूट चुका था और लोग बाहर गिर रहे थे। तभी वहाँ एक काफी बड़ा ब्लास्ट होता है जिसकी वजह से पूरे प्लेन में आग लग जाती है और लोग आग की चपेट में आ चुके थे, जिसमें एलेक्स भी शामिल था। तभी अचानक एलेक्स की आंख खुलती है। दरअसल अभी तक जो भी एलेक्स ने देखा था वह एक सपना था। यहाँ एलेक्स की आंख खुल चुकी है और वही दो लड़कियां एलेक्स के ठीक सामने खड़ी होती है, जिससे कि एलेक्स ने सपने में सीट चेंज की थी और अब वह लड़कियां असल में सीट एक्सचेंज करने की बात कर रही होती है, जिससे एलेक्स काफी डर जाता है, वह घबरा जाता है। तो वह जल्दी से उठकर अपने फ्रेंड टॉड के पास चला जाता है। इसके बाद वह सीट की लेगिंग्स चेक करता है जो कि टूटी हुई थी। सब कुछ एग्जैक्ट वैसा ही हो रहा था जैसा कि उसने सपने में देखा था। यह उसका सपना नहीं था, बल्कि गाइस उसे पहले ही एहसास हो गया था कि वह सब मरने वाले हैं। यहाँ एलेक्स अपना फ्यूचर पहले ही देख चुका था। यहाँ उसे कुछ भी समझ में नहीं आता, जिससे कि वह कंट्रोल से बाहर हो जाता है और उसके आसपास सारे लोग इकट्ठे हो जाते हैं और यहाँ उसे शांत करने की कोशिश कर रहे होते हैं। वह लगातार चिल्लाए जा रहा था कि प्लेन एक्सप्लोर होने वाला है, यहाँ धमाका होने वाला है। उसकी बात सुनकर सारे पैसेंजर्स काफी डर जाते हैं। तभी उसका क्लासमेट कार्टर उस पर चिल्लाता है, उससे फाइट करता है, जिसकी वजह से दोनों को प्लेन से उतार दिया जाता है, जिसके साथ बाकी के क्लासमेट्स और फ्रेंड्स भी प्लेन से नीचे उतर जाते हैं। यहाँ एलेक्स सबको बताता है कि उसने प्लेन को एक्सप्लोर होते हुए देखा जो कि बिल्कुल रियल था। उसके बाद सुनकर कार्टर एलेक्स से अगेन लड़ने लगता है। उनके बीच काफी तगड़ी वाली फाइट होती है। यहाँ प्लेन उन्हें उतार कर वापस टेक ऑफ कर चुका था। गाइस यहाँ एलेक्स की बात सच हो जाती है। प्लेन टेक ऑफ करते ही काफी बड़े ब्लास्ट के साथ क्रैश कर जाता है। दरअसल गाइस एलेक्स के फ्रेंड टॉड का ब्रदर भी उसी प्लेन में था जो कि मारा गया। वह लोग समझ रहे थे कि उन्होंने डेथ को चीट कर दिया, वह उनसे बच गए। क्या वाकई में उन्होंने अपनी डेथ को चीट कर दिया?
लेकिन असल में यह उनकी गलतफहमी थी। डेथ किसी न किसी डिजाइन से उन्हें मार ही डालेगी और यमराज ने उनके लिए कोई ना कोई तो प्लान तैयार किया होगा ना, क्योंकि प्लेन में जिंदा सिर्फ वही लोग बचे थे। तो पुलिस उनसे पूछताछ करने के लिए आती है, लेकिन यहाँ पुलिस को सिर्फ एलेक्स पर शक होता है, क्योंकि एलेक्स ने प्लेन में कहा था कि वह ब्लास्ट करने वाला है और ठीक वैसा ही हुआ था। लेकिन पुलिस यहाँ एलेक्स को नहीं पकड़ सकती क्योंकि उनके पास प्रूफ नहीं होता। तभी उनके पेरेंट्स वहाँ आ जाते हैं और अपने बच्चों को अपने साथ ले जाते हैं। उसी एक्सीडेंट के ठीक 39 डेज बाद कॉलेज में एक मेमोरियल रखा जाता है, क्योंकि उस एक्सीडेंट में 39 लोग मारे गए थे। उस मेमोरियल में उन बच्चों के साथ उनके पेरेंट्स भी होते हैं। यहाँ टॉड के फादर एलेक्स को काफी गुस्से वाली निगाहों से देख रहे थे, क्योंकि वह अपने बेटे की मौत का रिस्पॉन्सिबल एलेक्स को समझ रहे थे। लेकिन टॉड को तो पता था कि इसमें एलेक्स का कोई कसूर नहीं, इसलिए वह दोनों आपस में मिलना बंद नहीं करते। और दूसरी तरफ एक सर्वाइवर टीचर भी होती है जो कि एलेक्स पर नाराज थी, क्योंकि वह भी एलेक्स को रेस्पॉन्सिबल समझ रही थी। तभी वहाँ एक लड़की दिखाई जाती है जिसका नाम क्लियर होता है। वह एलेक्स की काफी अच्छी फ्रेंड थी और सिर्फ उसे ही लग रहा था कि हम सब एलेक्स की वजह से बचे हैं। रात को एलेक्स न्यूज़पेपर पढ़ रहा था, तभी उसकी विंडो पर एक उल्लू आकर बैठ जाता है और वह उसे उड़ाने के लिए उसकी तरफ न्यूज़पेपर फेंकता है, जो कि फैन में अटक जाता है और उसके काफी सारे टुकड़े हो जाते हैं। और एक टुकड़ा एलेक्स के पास उड़कर आता है जिस पर एलेक्स के फ्रेंड टॉड का नाम लिखा था। मतलब यहाँ एक बात साफ थी कि अब टॉड की मौत होने वाली है। फिर हमें टॉड को दिखाया जाता है जो कि बाथरूम में होता है और पानी की वजह से उसका पाँव स्लिप हो जाता है और उसकी गर्दन से एक वायर लिपट जाता है। वह खुद को बचाने की काफी कोशिश करता है लेकिन वह यहाँ कुछ नहीं कर पाता और यहाँ काफी तड़पने के बाद टॉड की मौत हो जाती है। एलेक्स भागता हुआ अपने फ्रेंड टॉड के घर जाता है, लेकिन अब देर हो चुकी थी, टॉड मारा जा चुका था। यहाँ टॉड के पेरेंट्स को लग रहा था कि उसने सुसाइड किया है, लेकिन एलेक्स बोलता है कि टॉड ऐसा नहीं कर सकता। Then next day Alex Claire के पास जाता है क्योंकि क्लियर ही थी जो उसे समझती थी। यहाँ क्लियर को भी लग रहा था कि टॉड ने सुसाइड नहीं किया, इसीलिए वह दोनों मोर्चरी जाते हैं जहाँ पर उन्हें एक आदमी मिलता है और वह बोलता है कि यह सुसाइड नहीं है क्योंकि टॉड ने अपने हाथों से उस वायर को निकालने की काफी कोशिश की थी, जो कि टॉड की कंडीशन देखकर लग रहा था कि उसे काफी बेदर्दी से मारा गया है और इंसान इतनी बेदर्दी से सुसाइड नहीं कर सकता। वह उन्हें बोलता है कि मौत किसी की मोहताज नहीं होती, जब जिसे मौत आनी होती है वह उसे आकर ही रहती है, बस अपने पीछे बहाना छोड़कर निकल जाती है। यहाँ उन सबने प्लेन से नीचे उतरकर मौत को स्किप कर दिया था। शायद मौत इन्हें एक एक करके अपने आगोश में ले लेगी। एलेक्स और क्लियर कॉफी शॉप में बैठकर बातें कर ही रहे होते हैं कि अगर नेक्स्ट टाइम उन्हें मौत आई तो वह इससे कैसे बचकर निकलेंगे। Then सारे सर्वाइवर एक बार अगेन मिलते हैं। अभी एक बस कार्टर के फ्रेंड को अपने साथ उड़ाकर ले जाती, जिससे कि वह लोग समझ जाते हैं कि मौत ने अभी तक इनका पीछा नहीं छोड़ा, वह इनके आसपास ही घूम रही है। नाइट में एलेक्स न्यूज देख रहा था, तभी उसे पता चलता है कि प्लेन में ब्लास्ट कहाँ और कैसे हुआ।
और वह किस पैटर्न से आगे बढ़ा। उसके अकॉर्डिंग वह सिटिंग अरेंजमेंट चेक कर रहा था, जिससे उसे पता चल जाता है कि सबसे पहले टॉड का नंबर था, मतलब उसे मरना था, और उसके बाद कौन कौन और किस किस नंबर से मरेंगे। फिर वह मौत के पैटर्न को काफी बारीकी से समझता है और पैटर्न के हिसाब से वह देखता है कि कार्टर और उसका भाई तो मारे जा चुके हैं। अब अगली बारी होती है उस टीचर की। फिर वह जल्दी से अपने टीचर के घर जाता है और वह टीचर अपने विंडो से एलेक्स को देख लेती है। एलेक्स को देखकर वह समझती है कि शायद एलेक्स उसे मारने आया है, तो वह जल्दी से पुलिस को कॉल कर देती है। तो एलेक्स चोरी छिपे टीचर के घर के आसपास ढूंढ रहा था, तो उन्हें एलेक्स पर शक होता है और वह एलेक्स को अपने साथ ले जाते हैं और वह उससे पूछते हैं कि वह वहाँ क्या कर रहा था। तो एलेक्स उन्हें सारी बात बता देता है और कहता है कि अब मरने की बारी उस टीचर की है, लेकिन पुलिस ऑफिसर को उसकी फालतू बातों पर यकीन नहीं होता और यहाँ उनके पास एलेक्स के खिलाफ कोई सबूत नहीं होता, तो वह एलेक्स को जाने देते हैं। दूसरी तरफ हम टीचर को देखते हैं जो कि म्यूजिक प्ले करती है और ये वही सॉन्ग होता है जो कि उस दिन प्लेन में बज रहा था। यहाँ वह एक कप के अंदर गर्म कॉफी डालती है। इसके बाद वह इसमें आइस एंड ड्रिंक डालती है, जिससे कि उसका कप क्रैक हो जाता है और वह उस कप को कंप्यूटर के ऊपर से ले जा रही होती है, तो वह ड्रिंक कंप्यूटर में चली जाती है, जिसकी वजह से कंप्यूटर में शॉर्ट सर्किट होता है। तो वह टीचर उस कंप्यूटर को चेक कर ही रही होती है, तभी उसमें काफी बड़ा ब्लास्ट होता है और ब्लास्ट की वजह से एक कांच का टुकड़ा सीधा उसकी गर्दन में लगता है और पूरे घर में आग लग चुकी थी। तभी वहाँ एक कपड़ा होता है जिसे वह खींच रही होती है, जो कि नाइफ के ठीक ऊपर पड़ा था। तभी कपड़े के साथ वह नाइफ भी नीचे आकर उसकी बॉडी में घुस जाता है। जब तक एलेक्स यहाँ पहुंचता तब तक टीचर की सिचुएशन काफी खराब हो चुकी थी। वह काफी इंजर्ड थी, उसकी हालत काफी नाजुक हो चुकी थी और एलेक्स उसे बचाने की काफी कोशिश करता है। तभी ऊपर से एक चेयर उस नाइफ के ऊपर गिर जाती है जो कि टीचर की बॉडी में था। अब वह नाइफ टीचर की बॉडी के अंदर चला जाता है, जिसकी वजह से टीचर की ही मौत हो जाती है। हड़बड़ी में एलेक्स उस नाइफ को टीचर की बॉडी से निकाल लेता है, लेकिन फिर उसे एहसास होता है कि उसने खुद को कितनी बड़ी मुसीबत में डाल दिया। यहाँ पूरे घर में आग लग चुकी है और एलेक्स बाहर निकलता है। तभी प्लेन से बचा हुआ एक सर्वाइवर उसे देख लेता है और यहाँ पूरा घर ब्लास्ट हो चुका था। उसके बयान के अकॉर्डिंग वह पुलिस ऑफिसर एलेक्स को ढूंढने लगते हैं, लेकिन एलेक्स अपने घर पर नहीं होता। अब सिर्फ क्लियर ही जानती है कि एलेक्स कहाँ पर है। अब क्लियर अपने उसी फ्रेंड के साथ होती है जिसने एलेक्स के खिलाफ गवाही देनी थी। वह कार्टर को लेकर एलेक्स के पास जाती है क्योंकि उसे इस बात का पता लगाना है कि अगला नंबर किसका है। वह लोग एलेक्स को एक जगह से पिक कर लेते हैं। वह एलेक्स से पूछते हैं, बट एलेक्स उन्हें कुछ नहीं बताता क्योंकि बताने का अब कोई फायदा नहीं। गाइस ये नेक्स्ट बारी कार्टर की होती है। यहाँ एलेक्स की बात सुनकर कार्टर काफी गुस्से में आ जाता है और वह कहता है कि हमें मरना तो है, जो कि बिल्कुल कंफर्म है, तो क्यों ना अभी खुद की मर्जी से खुद को मार डाला जाए। यहाँ वह कार काफी स्पीड में चला रहा था और काफी रफ ड्राइव कर रहा था। Then वह कार को लाकर एक रेलवे ट्रैक पर खड़ा कर देता है। एलेक्स, क्लियर और उसका फ्रेंड तो कार से निकल जाते हैं, लेकिन यहाँ कार्टर प्लेन से बाहर नहीं आ पाता। वह तीनों फ्रेंड कार्टर को काफी समझाते हैं कि सामने से ट्रेन आ रही है, तुम बाहर निकल जाओ। Then quarter decide करता है कि वह बाहर आ जाएगा, वह ऐसे नहीं मरेगा और कार को स्टार्ट कर रहा होता है, लेकिन यह कार स्टार्ट नहीं हो रही थी। और हमें यहाँ पता चलता है कि कार्टर इसी एक्सीडेंट में इस तरह मरेगा। वह कार से बाहर आने की भी कोशिश करता है, लेकिन तब तक कार के डोर लॉक हो चुके थे और मौत बिल्कुल उसके ठीक सामने थी। लेकिन यहाँ एलेक्स एक बार फिर मौत को चीट कर देता है और वह जल्दी से कार्टर को बाहर निकालकर उसकी जान बचा लेता है। अब क्योंकि एलेक्स काफी दिनों से मौत को चीट कर रहा है तो अगली बारी किसकी होगी? और यहाँ हमें पता चलता है कि अगर कोई अपने आप को बचा लेता है तो डेथ नेक्स्ट पर्सन पर चली जाती है, लेकिन जब तक वह इस बात को समझते कि अगली बारी किसकी है तब तक काफी देर हो चुकी थी, क्योंकि अगला वही था जो कि उसके साथ उसका फ्रेंड था। वह ट्रेन कार के टुकड़े को काफी तेजी से हिट करती है जो कि सीधा आकर उसकी फ्रेंड को लगता है और वह उसकी गर्दन को ही उड़ा लेता है और यहाँ उसकी मौत हो जाती है। एलेक्स भी अब समझ चुका था कि अगर किसी की डेथ को चीट कर देगा तो डेथ उसे स्किप कर देगी और नेक्स्ट पे चली जाएगी। कार्टर जो कि पहले ही बच चुका था, अब सिर्फ एलेक्स और क्लियर बचे थे। एलेक्स को यहाँ लग रहा था कि अगली बारी उसकी थी, तो एलेक्स खुद को क्लियर के केबिन में बंद कर लेता है और वहाँ के डोर को टेप से चिपका लेता है। एलेक्स यहाँ बैठकर अपने सिटिंग अरेंजमेंट को याद कर रहा था तो अचानक से उसे याद आता है कि उसकी बारी नहीं थी, अब तो क्लियर की बारी है, क्योंकि क्लियर उसे पहले बैठी थी। यहाँ क्लियर को एलेक्स के बारे में काफी फिक्र होती है तो वह उन पुलिस ऑफिसर को एलेक्स के बारे में सब बता देती है ताकि वह उसे बचा सके। यहाँ एलेक्स क्लियर को बचाने के लिए वहाँ से निकल जाता है, तभी वहाँ दोनों पुलिस ऑफिसर आ जाते हैं तो एलेक्स जल्दी से उनसे बचकर निकल जाता है क्योंकि वह जानता है कि वह लोग उसे पकड़ लेंगे और वह क्लियर की मदद नहीं कर पाएगा। दूसरी तरफ एलेक्स के घर के बाहर एक इलेक्ट्रिक वायर टूट जाती है और अपने डॉग को बचाने के लिए क्लियर वहां जाती है। तभी उनका स्विमिंग पूल टूट जाता है और उस पानी से काफी हेवी किस्म का करंट पैदा होता है और वह पानी अब चारों तरफ फैल चुका है जिसमें कि करंट है। लेकिन क्लियर किसी तरह वहां अपने डॉग को बचा लेती है और एक सीढ़ी पर चढ़कर खुद को सेव कर लेती है। क्लियर यहाँ से कार में बैठकर निकलने की कोशिश करती है लेकिन वह यहीं ट्रैप हो जाती है। इतनी देर में एलेक्स वहां पहुंच जाता है और उसकी हेल्प करने के लिए आगे बढ़ता है। कार के चारों तरफ आग लगी थी और वह इलेक्ट्रिक वायर भी कार के ऊपर पड़ी थी। और यहाँ हमें पता चलता है कि यमराज ने क्लियर के लिए मौत का ये डिजाइन तैयार किया है, लेकिन यहाँ भी एलेक्स डेथ को चीट कर जाता है और उस वायर को उठाकर पीछे फेंक देता है। इतनी देर में क्लियर भी वहाँ से उतर जाती है, जिसके बाद कार में काफी बड़ा ब्लास्ट होता है। यहाँ पर एलेक्स को देखकर लग रहा था कि वह ब्लास्ट से नहीं बच पाएगा। फिर गाइस सीन शिफ्ट होता है और हमें छह महीने बाद की स्टोरी दिखाई जाती है, जहाँ पर हम देखते हैं कि क्लियर और कार्टर पेरिस घूमने जा रहे थे और यहाँ उनके साथ एलेक्स भी होता है, यानी कि एलेक्स उस विस्फोट में बच चुका था।
उन तीनों ने डेथ को चीट करके यमराज को धोखा दिया है। यहाँ एलेक्स को अभी भी लग रहा था कि मौत का सिलसिला बंद नहीं होने वाला, क्योंकि कार्टर और क्लियर की मौत में दखल अंदाजी करके उसने उन्हें तो बचा लिया, लेकिन उसकी मौत अभी तक नहीं आई और ना ही उसे किसी ने बचाया था, तो उसे लग रहा था कि अब उसकी बारी है। तभी हम देखते हैं कि एक आदमी वही सॉन्ग गुनगुनाते हुए निकल रहा है। तभी क्लियर वहां से देखती है कि एक बस आ रही है, तो वह एलेक्स को आवाज लगाती है, तो वह उस एक्सीडेंट से तो बच जाता है, लेकिन वह बस एक पोल से टकरा जाती है, जिससे कि पोल का एक साइन बोर्ड टूट जाता है और नीचे आने लगता है। वह साइन बोर्ड एलेक्स की तरफ ही बढ़ रहा था, तभी कार्टर उसे बचा लेता है, यानी कि यमराज ने एलेक्स के लिए यही प्लान किया था और यहाँ उन तीनों ने मिलकर उसे स्किप कर दिया। और अब मौत जाएगी अगले पर्सन पर और अगला इंसान था अगेन कार्टर। दरअसल गाइस मौत राउंड शेप से इन सबको एक एक करके ले रही है, बट यह लोग मौत को लगातार चीट करते जा रहे हैं, उनसे बचते जा रहे हैं। और यहाँ वह साइन बोर्ड कार्टर की तरफ आता हुआ दिखाई देता है, लेकिन हमें यहाँ पता नहीं चलता कि कार्टर मारा गया या जिंदा बच गया। यह हम इसके नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे। और यहाँ पर मूवी खत्म हो जाती है। गाइस आपको मूवी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें और आपके राइट में जो सब्सक्राइब वाला बटन है उस पर विदाउट एनी कंजूसी अपनी खूबसूरत से फिंगर रख दीजिए। तो भाई लोगों को दुआओं में याद रखना, मिलते हैं न्यू मूवी के साथ, बाय बाय।